तॉए नमश्कार दोस्तों मैं हूं सुमित और स्वागत है आपका एट सुमित कमार की एक और नई वीडियो में आज मैं बात कने वाला हूं टाटा टियाई करेँ एंट्स के बारे मेरा पर्सनली इस गाड़ ने intersect क्रेश टेस्ट में फोर स्टार की रेटिंग हासिल कर यह एक्चुली जो क्रेश टेस्ट है टाटा टीगोर का हुआ था टाटा टीगोर और टाटा की टियागो दोनों ही एक ही प्लेटफॉर्म पर बिल्ड है जो डिजाइन है अल्मोस्ट पूरा का पूरा सेम है 90% केवल जो की तरफ की जो डिक्की है उसमें आपको गाड़ी में फर्क देखने को मिलता है इंजन वगेरा सब कुछ सेम आता है तो हम कह सकते हैं कि टाटा टियागो की जो रेटिंग है ग्लोबल इनकेप टेस्ट में वह भी फोर स्टार ही होगी अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा बिल करने में यूज हुई रहती है उससे मिलकर के बनती है किसी गाड़ी की बिल्ड वालिटी तो बिल्ड कॉलिटी में केवल शीट ही नहीं आती जनली लोग बाग समझ लेते कि टाटा की जो शीट ऑबर ऑल जो लोहा है वो काफ़ी अच्छा है और उससे आपकी बिल्ड देख रहे हैं यह काफी जादा और गाड़ी का overall chassis उसका material वह यह वह माइने रखता है गाड़ी के अंदर क्या safety features हैं वह माइने रखता है इंटरम सों design aerodynamics गाड़ी के कैसे हैं वह माइने रखता होगी टाटा टिया को की जो शीट क्वालिटी वो कैसी है सो परस्टनली मेरा एक्सपिरेंस यह रहा है कि वाइट कलर में जो शीट क्वालिटी है इस गाड़ी की मुझे तो बिलकुल भी पसंद नहीं क्योंकि आप देख सकते हैं चोटे-मोटे डेंट जो है यहां पर सब्दूर देखने को मिल जाते हैं और आज तक यह मिस्ट्री बने हुए हैं मतलब की इजिप्ट के पिरामिड और यह सब चीज कैसे बनी हैं इन सब की मिस्ट्री के बाद एक मिस्ट्री यहां पर यह भी आप देख लो कि मेरी गाड़ी में इसक्रेच या डेंट कैसे पड सो यह भी एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है बाकी एक बार मेरे अपना एक्स्पिरेंस बताता हूं कि जबलपुर से भोपाल की तरफ में आ रहा था और मेरे सामने की तरफ चल रही थी एक मारूती सुजू की ओमनी उसने किसी कारण वह शड़न ब्रेकिंग कर दी और मेरे प पीट पर मैंने जब सड़न ब्रेकिंग करी तो जो पीछे वाले स्प्लेंडर में बंदे थे वो गाड़ी को कंट्रोल नहीं कर पाए और यहां पर पीछे उन्होंने ठोक दी इवन उनके जो आगे का जो हैंडिल है वो तिर्चा हो गया था रिंग में थोड़ा बहुत उनक और यहां पर चेंज किवाई गाड़ी में कुछ हुआ होगा जो बंपर है यहां पर यह गाड़ी टकराई थी और यह प्लास्टिक कर बनाओ प्लास्टिक को बावजूद अगर लोहे में तो ठीक है कि मानलो डाटा का जो लोहा है वह काफी जाधा अच्छा रहता लेकिन ब देख सकते हैं थोड़ा सा यह जो पीछे का बंपर है यह डेमेज हुआ था नंबर प्लेट यहां पर हल किसी थोड़ी सी हुई थी बाकी यह अंदर पिचक गया था अंदर से एक मुक्का मारा और यह बाहर निकल के आ गया बस इतना सा डेमेज और मतलब यह सारी चीज़े बत साइड देखना जिस चीज को मारूती सुजुकी में खोलने के लिए एक या दो नट खोलने पड़ेंगे इस गाड़ी में वहीं सेम टाइम जस्ट डबल नट्स वगेरा यह डबल क्वालिटी की चीज आपको देखने को मिल जाएगी एक बार का एक्सपिरियेंस से सरा की ब फिटिंग थी वो इसमें करी गई थी चीज में जुह लोहा है वह चीज लगाने में और ताटा तीअगों की बेउल ऍबंड क्वालीटी है वह होती प्लास्टिक्वाइटिये intap tuttiा में वह वह में आपको काफी अच्छी देखने को मिल गते हैं आप मारूती औस सुजुकी या युंडे की किसी गाड़ी में बैठना और उसके बाद आप टाटा की ट्यागो नेक्सोन हरियर में बैठना आपको लिटरली फील होगा कि भाई यार कुछ तो प्रीमियम चीज कुछ तो क्वालिटी वाली जो चीज है वो टाटा अपनी गाड़ियों में यूज करता है सी ट्याग के साथ बिल्ड क्वालिटी का एक्सप्रीएज दो साल में और पर्सनली मुझे टियागो यदि जो भी बंदा टियागो टाटा हेरियार या टाटा में रिक्सोन या की कोई गाड़ी लेता हो उसके पीछे जो टाटा की बिल्ड क्वालिटी या से einफटी है उनी को लेख करके लेता है तो नो डाउट काफी अच्छी है अभी तक तो मुझे कोई बड़ा एक्सिडेंट देखने को नहीं मिला लेकिन इंटरनेट पर जितनी भी वाइरल वीडियो में ने देखी है ट्यागों के साथ एक ट्रक वाला इंसिडेंट आपने सुना होगा कि इसके उ जादा प्राउड की बात है कि मैं इस गाड़ी कौन करता हूं बाकी जो बिल्ड क्वालिटी इसकी जो टाटा ने बनाई है जो हैवी बेट जो हैवी वेट इस गाड़ी को दिया है उससे कुछ नुकसान भी है कि सेम बन पॉइंट टू लीटर के इंजन जो बाकी गाड़ि आप रहेंगे तो गाड़ियां बहुत आजाएगी लेकिन अगर व्यक्ति ही नहीं बचेगा तो गाड़ी का क्या करेंगे तो यह थी कुछ बाते मेरी तरफ से मेरा एक्स्पिरेंस मैंने आप लोग के साथ शेयर किया उम्मीद है आपको वीडियो काफी जादा पसंद आई लगी होगी और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करेंगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगा इसी तरीकी की अच्छी वीडियो के लिए मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद जय है